अमित शाह के लगातार Bihar दौरे को लेकर के और Bihar की पूरी प्रक्रिया अपने हाथ में रख करके कहीं ना कहीं कहा जा रहा था कि अब अमित शाह Bihar पर पूरी तरह से फोकस रहेंगे और उनकी, उनके लगातार यात्रा को लेकर के भी कई तरह के सवाल खड़े हो रहे थे। इन सारे सवालों का जवाब अब मिल गया है और जैसा कि कहा जा रहा है कि अमित शाह के निर्देश पर Bihar भाजपा बड़े भूचाल की तैयारी में है। आपको बता दें कि Bihar भाजपा को लेकर के, यहाँ के पदाधिकारियों को लेकर के और यहाँ के पूरे संगठन को लेकर के अमित शाह पूरी तरह से संतुष्ट नहीं थे। इसके पहले आपने, आपको याद होगा कि 2020 के चुनाव में जिस तरह से नीतीश कुमार के जितने भी करीबी थे उन सब सभी लोगों को, अ, साइडलाइन कर दिया गया। इससे स्पष्ट हो रहा था कि भारतीय जनता पार्टी एक नए दौर की शुरुआत में तैयारी कर रही है। इसी बीच में आपको जैसा कि जानकारी मिली होगी कि भूपेंद्र यादव के साथ नीतीश कुमार के संबंध बेहतर नहीं थे, इसको लेकर के भूपेंद्र यादव को भी संट किया गया था। इस बीच में कई नेता आए और नीतीश कुमार से सामंजस्य बिठाने की कोशिश की गई। दो हज़ार बीस, अ, बीस के चुनाव से पहले तो आपने देखा होगा कि राजनाथ सिंह को बीच में पहल करके और, अ, देवेंद्र फर्ना-, अ, फडणवीस को इस बीच में आ करके और चीज़ों को संभालना पड़ा था। लेकिन अब इन सारी बातों को अगर दरकिनार कर दिया जाए तो अमित शाह Bihar में जब से नीतीश कुमार ने पाला बदला है, एनडीए को छोड़कर महागठबंधन की तरफ गए हैं और सरकार बनाया है, उसके बाद से अमित शाह ने Bihar अपने हाथ में ले लिया है और Bihar के सारे फैसले वो खुद करेंगे। अब इसी बात को लेकर के उन्होंने Bihar प्रभारी को भी बदला है और आपको बता दें कि, ए, इस पूरे मामले में, अ, जो राष्ट्रीय भाजपा के राष्ट्रीय महामंत्री हैं विनोद तावड़े, उनको Bihar का प्रभार दिया गया था और 3 दिवसीय दौरा पर वो, अ, आ रहे हैं पटना। आज उनका आगमन होगा। उसके बाद से कई ऐसे, अ, जो कार्यक्रम हैं उसको, अ, उसमें उनको शामिल होना है। आपको बता दें कि भूपेंद्र यादव के केंद्रीय मंत्री बनने के बाद भी कहा जा रहा है कि उनको, अ, Bihar से बाहर कर रखा गया है और नए, अ, जो प्रभारी हैं उनको पूरा, अ, अमित शाह के देखरेख में Bihar में सब कुछ बदलना है और अपने विरोधियों को भी टारगेट करना है। इसके लिए कौन उचित होंगे और किस तरह का संगठन बनेगा, इन सारी बातों पर चर्चा शुरू हो गई है। भाजपा कोर ग्रुप की बैठक करेंगे और इसके बाद कोर ग्रुप के सदस्यों से वन टू वन भी बात करेंगे, जिसके बाद अमित शाह को सारी रिपोर्ट दी जाएगी। आपको बता दें कि इसी बीच में शनिवार को तावड़े की, अ, बैठक जो है वो मुजफ्फरपुर में भी आयोजित की गई है। उसके बाद वो पटना के पदाधिकारियों के साथ भी बैठक करेंगे।
इससे पहले आपको बता दें कि संजय जायसवाल की भी छुट्टी होनी तय मानी जा रही है। इस आखिर कौन होगा Bihar भाजपा का प्रदेश अध्यक्ष, इस पर भी मंथन शुरू हो चुका है। आपको बता दें कि इन सारी बातों को लेकर के संगठन महामंत्री भीखू भाई दलसानिया, विधान परिषद में नेता प्रतिपक्ष सम्राट चौधरी और मंत्री मंगल पांडे सहित नीतीश मिश्रा पार्टी के पदाधिकारी के साथ कार्यालय में बैठक कर विचार विमर्श करेंगे और इन सारी बातों को मद्देनज़र रखते हुए जो विनोद तावड़े हैं उनके आगमन को लेकर के पार्टी में भी तैयारी की जा रही है। इस बीच में आपको बता दें कि नीतीश कुमार को लेकर के भी भारतीय जनता पार्टी की एक बड़ी प्लानिंग है और भारतीय जनता पार्टी अति पिछड़ों के मामले को ठंडे बस्ते में डालने के लिए तैयार नहीं है। नीतीश कुमार की पोल खोलने के लिए कहा जा रहा है कि हर प्रखंडों में भारतीय जनता पार्टी धरना देगी। वहीं आपको बता दें कि सुशील मोदी भी काफ़ी एक्टिव हो गए हैं और सुशील मोदी ने तो यहाँ तक कह दिया है कि अगर नीतीश कुमार को लगता है कि संघ कोई ऐसा काम करता है जिससे कि नुकसान हो रहा है या अगर नफरत करते हैं संघ से, तो उन्हें चाहिए कि वो 22 साल तक जो भारतीय जनता पार्टी के साथ रहे उसका क्या मायने है। इन सारी बातों को लेकर के सुशील मोदी के अटैक और लगातार जिस तरह से संजय जायसवाल, सम्राट चौधरी और विजय कुमार सिन्हा हमलावर हैं, उससे साफ लग रहा है कि नीतीश कुमार को लेकर के भारतीय जनता पार्टी ने अपनी प्लान बना ली है और उस प्लान का एक्सक्यूशन करने के लिए विनोद तावड़े Bihar आ रहे हैं। देखना होगा कि इस बैठक के बाद क्या कुछ निकल करके आता है और नीतीश कुमार के लिए कितनी परेशानी पैदा कर पाती है भारतीय जनता पार्टी। कहा यह भी जा रहा है कि जब से अमित शाह ने Bihar का प्रभार अपने हाथ में लिया है तब से बहुत सारे परिवर्तन की सुगबुगाहट शुरू हो चुकी है और नीतीश कुमार विरोधियों का एक बड़ा खेमा तैयार किया जा रहा है। अब देखना होगा कि इस बैठक के बाद क्या कुछ निकल करके आता है और भारतीय जनता पार्टी कितना एग्रेसिव होती है। जुड़े रहिएगा Bharat Live के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली, nine three eight six eight one six seven double zero.